चलिए अब इसके अंदर सर्थ तीन पॉइंट है तो कितने सवाल होगे तीन है न कहता है इकुटी शेर दे रखा है पर फ्रेंश यर दे रखा है ठीक है मार्केट प्राइज ऑप दा शेर यानि पीजिरो मिल गया और इसका डिविडेंट कहता है एक्सपेक्टिड कंपनी विल पे तो यह क्या कौन सा डिविडेंट हो का बताओ विल पे कह रहा है तो डीवन हो गया शेर एड़ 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 ग्रोथ रेट सेवन परसंट है तीनों चीजे यानि कहीं तो बड़े आसानी से निकाली जा सकते हैं यहां से आग तक निकालते हैं दूसरा पॉइंट क्या कहता है दा निव वेटेट एवरेज कॉस्ट ऑफ क्यापिटल निकालीए डबलू एड़ एसे सी निकालीए जब आपका एड़िशनल आपको रिक्वार्मेंट है बीस लाख रुपे का डेट का और उसके उपर दस परसंट का ब्या Is the expected और ऐसा करने से हमारा डिविडेंट क्या हो जाएगा तीन बन जाएगा तो यानि के यही बदल जाएगा और ग्रोथ रहेगा लेकिन market price किटना हो जाएगा हमारा पददर तो हमेशा यद रखना जब loan ज़ादा लेते हैं तो dividend हमेशा बढ़ी जाता है क्योंकि loan ज़ादा लोग है तो number of shares कम हो जाएगा number of shares कम होने का मतलब distribution कम लोगों में होगा distribution कम लोगों हो तो ज़्यादा ज़्यादा बटेगा तो ऐसे situation में इसका मतलब यहां पर आपको केई नियू निकालना पड़ेगा लून के साथ ठीक है बाकि सब सेम ही रहने वाला है कहता है दा cost of capital बताईए पहला पार्ट को मद्य नजर रखिये और उसके अंदर आपका growth rate जो दे रखा है आपका वह कितना हो जाए 10% हो जाए और यहां पर इशू 10% डिवेंचर तो growth rate यहां पर कहता है इसमें पूरा सवाल नहीं करना सिर्फ cost of capital पूछा यानि केई पूछा गया है ठीक है ना capital में हम क्या माल लेते हैं equity माल लेते हैं ठीक है ना और तो एक यह वाला point करेंगे एक यह point करेंगे आप इसको भी निकालना चाहते हो तो निकालकर दे सकते हो एक्जामनों को पूरे format में तो cost of capital थोड़ा सा एक sentence ऐसा है न cost of capital में कई बार की भी मतलब निकल जाता है कई बार के वह भी मतलब निकल जाता है यानि overall cost of capital गोल देता है तो तीनों सवाल बहुत easy है तो मैं फटा-फट से कर ही देता हूँ एक, दो, तीन चलिए equity share capital पहला पार्ट कर रहे हूँ 40,00,00 preference share capital 10,00,00 debenture 30,00,00 और यह 6% है और यह 8% है हमें साहिए याद रखिए का preference share में कभी जल्दी बदलाब होता नहीं है यह 6 से लिख दिया मैंने, ठीक है क्योंकि उसके अंदर कुछ ज्यादा है नहीं, redeemable वाले में बदलाब हो जाता है इसके अंदर तो simple जो rate दे रखा है वह ही, क्योंकि इसके अंदर वो text वाला factor तो हटी जाता है चलिए अब पहले क्या निकालने हम केई सर केई, मैं formula नहीं लिख रहा, सीधा आपका क्या बनेगा D1 divided by P0 plus G और पहले वाले point को मद्दे नजर निकालना है तो उसके लिए यह वाला data यूज़ करना है, यानि हमारा 2 divided by 20 और plus में 0 point क्या आगे बताएगे 17% 17% ठीक है अब अगला निकाल लेते हैं KD क्योंकि KP तो निकालना नहीं है KD के अंदर क्या है हमारा tax rate 30% है तो यानि 100 रुपे का debenture मान interest है तो 8 रुपे का ब्याज हो जाएगा, 100 का face value मानेंगे तो 8 divided by 100 और 1 minus T 0.3 तो यह कितना आजाएगा 5.6% ठीक है अब यहाँ पर यह rate लिख दीजिए बस देखे कितना आसान सवाल है और यह सवाल देखे 2013 में B.com अनर्स में पूछा गया और ऐसे ही सवाल पूछे जाएगे इस चेप्टर में से आप यह मत समझेगा बहुत बड़ा सवाल आएगा तो यह 15 नंबर में इसी टाइप के सवाल पूछे जाएगे सिंपल दो से तीन पॉइंट पूछ लेंगे वह तो यह आजाएगा हमारा जीरोज पॉइंट वान सेवन सेवन और जीरो पॉइंट जीरोफा इस तो चार इटो यह कितने हो सेगे एक च् 낮 चह डि और चह यह कितने हो जाएगे साथ हजार अर चक्पन तीस यह करना 5.56 appreciate 168 है ना टूटल कर लिजिए एक तो निकाल लिया हमने पचास तीस असी नाइन जीरो यहां निकाल लेते हैं डबलू ए नाइन जीरो एट ट्रपल जीरो डिवाइडिड बैसी लाग वैसे यह होमवर्क में दिया जा सकता था सवाल ग्यारा पॉइंट थ्री फाइव ग्यारा पॉइंट थ्री फाइव सही है सेकेंड पार्ट करें यह आप सेकेंड पार्ट होमवर्क में करोंगे बता हूं सेकेंड पार्ट में सर्फ केई फर्रग आएगा केई निकाल के दिखा देता हूं और सेकेंड पार्ट रहेगा होमवर्क में के त्याहर थे किय निक्राइब्ठ निकाल देता हूं सेकेंड पार्ट में क्या होना है एक और परिशन एड होले है क्या हूज़ाना है सर बीच लाक रुपए और एक नया ळिवेंचर है से टेन फरसेंट वाला हमारा एक न यह वेंचर है एक ही पार्ट एड होना है और यह की बदल जाएगा इन दोनों पर कोई फरक नहीं होगा एक 10 परसेंट और डिबेंचर आजाएगा और देट इस कितने 20 लाग और 10 परसेंट डिबेंचर है तो यह 7 परसेंट आएगा मैं इसके लिए नियू केडी निकाल देता हूं इसके लिए यहां पर चल रहा है ठीक है सर केडी केडी कितने 10 परसेंट है दस डिवाइडिड बाइस सो वन माइनस 0.3 तो सर इसको सॉल्व करेंगे तो 7 परसेंट आ जाएगा जैट इस 0.07 सर केई निकाल दो एक बार केई के अंदर सवाल में बोला गया है चेंजिस हो गया है डिविडेंट 3 हो चुका है मार्केट प्राइस पंदरा हो चुका है ग्रोथ अंचेंज है तो ग्रोथ पहले कितना लिया था हमने 0.7 साथ परसेंट तो कितने हो गए बदाएगे 27 परसेंट तो जीरो पॉइंट तू सेवन इंटू चालिस लाग चेक कर लेना भाई यही आ रहे है न दस अस्ति पॉइंट सेवन इंटू भीस लाग एक चालिस यह तीसरे में हैं दूसरे में तो अंचेंज है ठीक है दस अस्ति चौदा लाग अड़ तालिस अजार चालिस पचास और तीस अस्ति और बीस सौलाग इसका डबलू ए सी सी चौदा लाग अस्ति अजार डिवाइड़ वे सौलाग अ मैं यहां लिख देता हूं तो इससे ने अच्वाइड प्रट आया मेरा वह दो पॉइंट कुछ्छ फ़र्त चले हूं ठीक है अब थर्ड पार्ट में बोला गया है कि आपको सेकिंड पार्ट एसे टीज एजिम करना है पूरा कोश्चा नहीं कर देना ठीक है लेकिन वहां पर केई बदल जाएगा बस केई क्या होगा थर्ड पार्ट के लिए चलो यह भी मैं इधर लिख देता हूं सिंपल सा तो केई है केई क्या होगा हमारा दीवन डिवाइड़ बाए पी जीरो प्लस में जी सट दीवन बोलता है सवाल में तीन आ गया और पंदरा हो जाएगा और प्लस जी जो है ना वो बद अधल के दस हो जाएगा तो देख लो कितना आ गया फीस परसेंट हो गया तो बस यह 30 per sends से करना है आपने बस तो कातीसरा प्लजूम वर्क में रखते है ठीक है थर्ड पार्ट वूम वर्क में रखते कि क्यों कि दूसरे पॉइंट में देखिए ना कह रहा ही कि यह चीज बदल गई है डिविडेंट बदल गया है और शेर्स का प्राइस बदल गया है तो विस्थ है कि के यह बदलेगा फिर कि बताइए कोई डाउट कि यह बड़ा सेंपल सा सवाल है कि यह तो होमवक में दिया था पहले बताइए इस वाले पॉइंट में डाउट किसी का इस वाले में किसी का डाउट नहीं कि बताइए जो बताइए और शेह वाले माले में डाउट कि रहाईए जो जो ढाउट कि यह बदलेगा तो होमफ लाद का अंपक रहले है झाल झाल